हेलो गाइस, गुड इवनिंग। आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे ECGC PO के बारे में। हाल ही में इसका नोटिफिकेशन आया हुआ था, I hope आपने फॉर्म भरा होगा। मैंने भी इसका फॉर्म अप्लाई करके रखा है। सो, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे इसका फाइनल कट ऑफ के बारे में। इसके प्रीवियस वीडियो मैंने बनाया हुआ था इसके ऊपर, जिसमें मैंने अपना स्कोर कार्ड दिखाया हुआ था 2021-22 का। सो, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो इस वीडियो के एंड में उसका लिंक दे दूंगा, उसको क्लिक करके आप देख लीजिएगा, ठीक है। सो ECGC PO के ऑफिशियल वेबसाइट पे फाइनल कट ऑफ का जो पीडीएफ है वो अपलोड हो चुका है, तो उसी का एनालिसिस मैं आप, आपको बताने वाला हूँ। सो, काफ़ी लोग जो है कन्फ्यूज़न में है उस कट ऑफ को देख के, फाइनल कट ऑफ को देख के, और जो मैंने वीडियो में बताया था उसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो उसमें सेक्शनल कट ऑफ कुछ अलग दिया गया था और ये जो फाइनल कट ऑफ रिलीज़ हुआ है ऑफिशियल वेबसाइट पे, उसमें सेक्शनल कट ऑफ जो है अलग बताया गया था, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल कट ऑफ है ECGC PO का 2021-22 का, जो फाइनल कट ऑफ गया था यहाँ पे आप देख सकते हैं। एससी का 172.75, एसटी का 158.50, ओबीसी का 182.25, ईडब्ल्यूएस का 181.75, वीआई का 202, एचआई का 116, फोर्थ कैटेगरी का 135.25 और जनरल कैटेगरी का जो है 192.5 यहाँ पे कट ऑफ गया था, फाइनल कट ऑफ। इतना अगर किसी ने लाया होगा तो उसका फाइनल सिलेक्शन हो गया होगा, उसको जॉब मिल गई होंगी। अब मैंने प्रीवियस वीडियो जो बनाया था उसमें मैंने बताया था कि ये जो कट ऑफ है ये गई थी, मिनिमम इतने मार्क्स होना चाहिए था तब जाके वो इंटरव्यू दे सकता था बंदा, ठीक है। लेकिन कन्फ्यूज़न काफ़ी लोगों को सेक्शनल कट ऑफ में हुआ है कि ये सेक्शनल कट ऑफ कैसे दिया गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एससी कैटेगरी में 38.75 इंग्लिश में सेक्शनल कट ऑफ जा सकता है क्या? इंग्लिश का जो है देखो 40 मार्क्स का रहता है। अब 40 मार्क्स में से 38.75 कट ऑफ जा सकती है क्या मिनिमम सेक्शनल कट ऑफ? तो नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो फिर ये दिया क्या है एक्चुअल में? तो यहाँ पे काफ़ी लोगों को कन्फ्यूज़न हुआ था जब उन्होंने ये फाइनल कट ऑफ देखा था। तो सो मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, जो भी लास्ट कैंडिडेट था, जो लास्ट कैंडिडेट था जो सिलेक्ट हुआ था, जिसके इतने कट ऑफ आए थे, ठीक है, जो लास्ट कैंडिडेट जिसके इतना कट ऑफ आया था, जो फाइनल सिलेक्ट हुआ था, उसका ये स्कोर कार्ड है। मतलब उसको इतने मार्क्स मिले थे, रीजनिंग में 21.5, इंग्लिश में 38.75, कंप्यूटर नॉलेज में 13.75, जनरल अवेयरनेस में 13 मार्क्स, क्वांट में जो है 16.75 मार्क्स और डिस्क्रिप्टिव में 31 मार्क्स मिला था, ठीक है। जो फाइनल सिलेक्ट हुआ था लास्ट कैंडिडेट जिसने कट ऑफ क्लियर किया था। अब जैसे आप इसको प्लस करोगे, इन सबको प्लस करोगे तो यहाँ पे आप देखना 134.75 ऐसे आ जाएगा। तो ये जो है सिलेक्टेड कैंडिडेट के मार्क्स है, मतलब इतने जो है लाया होगा उस बंदे ने, तब जाके उसका कट ऑफ यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। तो ये सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, ठीक है। ये बताया गया है कि इन इन सेक्शन में इतने इतने मार्क्स लाए हैं, जो कैंडिडेट लास्ट कैंडिडेट जो सिलेक्ट हुआ है उसके इतने मार्क्स आए होंगे, तब जाके ये जो है कट ऑफ यहाँ पे आपको बताया गया है, ठीक है। सो I hope ये आपका कन्फ्यूज़न दूर हुआ होगा।
जो real cut off sectional cut off गई थी उसका वीडियो मैं आपको जो है अपने स्कोर कार्ड में बता चुका हूँ, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा, क्लिक करके देख सकते हो उसको। उसमें आपको जो है पता चल जाएगा कि कितनी सेक्शनल कट ऑफ गई थी। सो I hope आपको ये डाउट क्लियर हुआ होगा कि ये सारी चीज़ें क्या दी गई है, Final Cut Off कितना है, सेक्शनल कट ऑफ कितना गया था। ठीक है फ्रेंड्स, I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। Good bye.